Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे Drumstick curry यानी कि सहजन फली की सब्जी, जिसे Moringa भी कहते हैं और गुजराती में सरगवो कहते हैं।
और
सहजन की फली के साथ साथ इसके फूल, पत्ते और तना सहित सभी भागों का उपयोग किया जाता है। और ज़्यादातर हम खाने में सहजन के पेड़ की फली यानी कि ड्रमस्टिक, जिसे हम सरगवो कहते हैं, इसकी सब्जी, कढ़ी या तो सूप बनाते हैं। काफ़ी सारे विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ये पेड़ पूरे 300 रोगों के उपचार में उपयोग लाया जाता है। इसीलिए कई लोग इसे चमत्कारिक पेड़ भी कहते हैं। खास करके अस्थमा और आर्थराइटिस के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। माताओं के दूध के उत्पादन को भी ये बढ़ाता है। डायबिटीज, बीपी और कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करता है। साथ में हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ाता है। हमारे लीवर और किडनी को डिटॉक्सिफाई भी करता है। हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करता है। साथ में हमारी स्किन और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी ये बहुत ही फायदेमंद है। इसके अलावा और भी कई सारे इसके हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो जब तक मार्केट में सहजन की फली मिलती है, आप किसी ना किसी रूप में इसे खाने के लिए यूज कर सकते हैं। आगे बताया वैसे हम ज़्यादातर इसकी कढ़ी, सूप या तो सब्जी बनाते हैं और साउथ इंडियन सांभर इसके बिना बनाने का हम सोच भी नहीं सकते। और खास करके बच्चे इसे खाना कम पसंद करते हैं, लेकिन आज मैं जो ये सहजन फली यानी कि सरगवा की सब्जी बनाने वाली हूँ, वो बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए बनाते हैं एकदम हेल्दी और टेस्टी Drumstick curry यानी कि सरगवा की सब्जी। और इसके लिए यहाँ पर मैंने पांच ड्रमस्टिक यानी कि सरगवा की सींग ली है। एकदम ताज़ी सींग लेनी है हमें। और एक दूसरी बात का ध्यान ये रखना है कि ये एकदम पतली भी नहीं होनी चाहिए और एकदम मोटी भी नहीं होनी चाहिए। ज़्यादा पतली होगी तो इसके अंदर पल्प ज़्यादा नहीं होगा तो ये खाने में मज़ा नहीं आएगा, और मोटी होगी तो इसके बीज जो होंगे वो कड़क होंगे तो वो भी खाने में मज़ा नहीं आएगा। और साथ में एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, इसे छीलकर मीडियम टुकड़े कर लिए हैं। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन आप इस सब्जी के अंदर आलू ऐड करेंगे तो जिसको सहजन की फली की सब्जी पसंद नहीं है उसको भी ये सब्जी बहुत ही पसंद आएगी। और साथ में सब्जी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम ग्रेवी के अंदर ये तीन चीज़ें डालेंगे। थोड़ी मैंने यहाँ पर नमकीन और मोटी सेव ली है, आप अपने घर के अंदर जो भी सेव हो वो ले सकते हैं। साथ में वन टेबल स्पून जितने मूंगफली के दाने लिए हैं और वन टेबल स्पून जितना तिल लिया है और इन तीनों चीज़ों को मैंने मिक्सी में क्रश कर लिया है। और साथ में वन टीस्पून जितना हम बेसन लेंगे। और अगर आपको ये तीनों चीज़ें का पाउडर नहीं डालना है तो आप इसके बदले बेसन थोड़ा ज़्यादा ले लीजिए, यानी कि दो से तीन चम्मच ले लीजिए। मैंने यहाँ पर बेसन वन टीस्पून जितना ही लिया है क्योंकि हम इसके अंदर ये पाउडर डालेंगे, इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ में हाफ कप जितनी यानी कि छोटी कटोरी जितनी मैंने कच्चे टमाटर की प्यूरी बना कर ली है।
कटा हरा धनिया लिया है और साथ में वन टीस्पून जितना गुड़ का पाउडर लिया है। एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है जिसे मैंने कूट लिया है और इसके साथ हम लगभग वन फोर्थ कप जितना यानी कि छोटी कटोरी जितना दही लेंगे। दही एकदम खट्टा नहीं लेना है। तो सबसे पहले हम सहजन की फली यानी कि सरगवा की सींग को कट कर लेंगे। तो सबसे पहले आगे का थोड़ा पार्ट कट करके इसके लगभग दो से ढाई इंच की साइज़ के टुकड़े कर लेंगे। अब थोड़ा छोटा या बड़ा अपनी पसंद के हिसाब से कर सकते हैं। इसी तरह हम सारी सींग के इस तरह से टुकड़े कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी सींग के टुकड़े कर लिए हैं। अब ये कटे हुए आलू और सरगवा को हमें बॉईल करना है। तो दोनों को एक साथ ही हम बॉईल करेंगे। तो इसके लिए एक कुकर ले लिया है। इसके अंदर हम ये सरगवा की कटी हुई सींग ऐड कर देंगे और ये कटे हुए आलू भी ऐड कर देंगे। थोड़ा इसके अंदर नमक डालेंगे और लगभग दो से तीन कप जितना पानी डालेंगे। पानी एकदम ज़्यादा नहीं डालना है। कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और एक विसल तक इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पर सरगवा और आलू को एक विसल तक मैंने पका लिया है। खोल कर देख लेते हैं और चेक कर लेते हैं। दोनों परफेक्टली कुक हो चुके हैं और ये दोनों चीज़ें 90 परसेंट तक कुक करनी है, क्योंकि इसे हमें ग्रेवी में भी थोड़ी देर पकाना है। तो ये ज़्यादा कुक हो जाएगा तो सरगवो ज़्यादा मैशी हो जाएगा और खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो चलिए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो चलिए सब्जी बनाने के लिए एक कढ़ाई को मैंने गैस पर रख दिया है। मैंने यहाँ पर कास्ट आयरन की कढ़ाई ली है और दो से तीन छोटी चम्मच जितना मैंने ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होते ही इसके अंदर राई डालेंगे, थोड़ा इसके अंदर जीरा डालेंगे। दोनों चीज़ें जब चटकने लगे तो इसके अंदर क्रश किया हुआ अदरक डाल देंगे। आप लहसुन भी ऐड कर सकते हैं और टोमेटो की प्यूरी डाल देंगे, थोड़ा इसे चला लेंगे और ये बाकी की टोमेटो प्यूरी भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स कर देंगे और अब इसके अंदर हम थोड़े मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, धनिया ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून जितना और इसी के साथ थोड़ी हींग भी ऐड कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगभग दो मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे। तो लगभग दो मिनट के बाद टमाटर का थोड़ा कच्चापन दूर हो चुका है। नमकीन सेव, मूंगफली और तिल का पाउडर बनाया था वो लगभग डेढ़ से दो टेबलस्पून जितना इसके अंदर ऐड कर देंगे। साथ में वन टीस्पून जितना बेसन भी ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और फ्रेंड्स, कोई भी कुकिंग करने के लिए कास्ट आयरन के बर्तन का यूज़ करना हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और फ्रेंड्स, किसी किसी को ये डाउट है कि कास्ट आयरन के अंदर खट्टी या तो ग्रेवी वाली चीज़ें हम पका सकते हैं या नहीं, तो इसका जवाब है हाँ, आप इसके अंदर ग्रेवी वाली या तो खट्टी चीज़ें भी पका सकते हो। बस ध्यान ये रखना है कि आप कोई भी चीज़ें इसके अंदर बना लो, उसके बाद तुरंत ही इसे आप स्टील या तो कांच के बर्तन में ट्रांसफ़र कर लो। इससे बर्तन भी खराब नहीं होंगे और डिश का टेस्ट और कलर भी खराब नहीं होगा। लगभग दो मिनट पकाने के बाद इसके अंदर गुड़ ऐड कर देंगे।
और साथ में नमक भी ऐड कर देंगे। अभी नमक इसके अंदर ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमने सरगवो और आलू को बॉईल करते टाइम नमक डाला था, तो ज़रूरत पड़ने पर हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर थोड़ा तेल छूटना शुरू हो चुका है, तो अब इसके अंदर दही लिया था हमने, वो भी ऐड कर देंगे। धीरे धीरे पकाते हुए इसको हम मिक्स कर देंगे और दही के साथ इसे हम एकदम लो फ्लेम पर धीरे धीरे चलाते हुए लगभग एक से दो मिनट तक पकाएंगे। और यहाँ पर थोड़ी देर पकाने के बाद देख सकते हैं इसके अंदर से बिल्कुल तेल छूट गया है। तो सरगवो और आलू का बॉईल किया हुआ पानी इसके अंदर ऐड कर देंगे। फिर से इसे हम थोड़ी देर उबालेंगे। और फ्रेंड्स, कास्ट आयरन के कोई भी बर्तन में कोई भी कुकिंग आप करते हो तो कम तेल में भी आप स्वादिष्ट डिशेस बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी सब्जी के लिए ग्रेवी एकदम अच्छे से पक चुकी है। तो अब इसके अंदर बॉईल किया हुआ सरगवा और आलू ऐड कर देंगे। हल्के से चलाते हुए सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और इस टाइम आप नमक थोड़ा कम लगे तो ऐड कर सकते हो और पानी की ज़रूरत पड़े तो आप पानी भी थोड़ा ऐड कर सकते हो। और अब इसके ऊपर ढक्कन ढक देंगे और धीमी आंच पर लगभग दो मिनट तक इसे पकाएंगे। और ये दो मिनट हो चुके हैं, सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी है और थोड़ा तेल भी छूट गया है। तो ये सब्ज़ी हमारी तैयार है। थोड़ा गरम मसाला ऐड कर देंगे, कटा हरा धनिया भी ऐड कर देंगे और धीरे से इसे मिक्स कर देंगे और इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं सर्विंग बाउल में। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, हेल्दी और टेस्टी तो है ही। और आप मेरी ये रेसिपी फॉलो करके सरगवा की सब्ज़ी बनाएंगे तो छोटे बड़े सभी को बहुत ही ये सब्ज़ी पसंद आएगी। और इस सब्ज़ी को आप प्लेन चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी, पराठा या तो बाजरे और ज्वार की रोटी के साथ खा सकते हैं और हमारे गुजरात की भाखरी के साथ भी खा सकते हैं। साथ में इसे सादी खिचड़ी के साथ भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तैयार है बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सरगवा की सब्ज़ी।